आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो दोस्तों, हमें यह प्रश्न दे रखा है कि एक अभाज्य संख्या और यौगिक संख्या के समूह में यौगिक संख्या अभाज्य संख्या से दुगुनी है, ठीक है, और समूह का सभी संख्याओं का औसत कितना है, नौ है। यदि अभाज्य संख्याओं और यौगिक संख्याओं को आपस में बदल दिया गया तो संख्या समूह की संख्याओं का औसत में दो की वृद्धि हो जाती है। यदि आपस में संख्याएँ बदलने के दौरान अभाज्य संख्या के यौगिकों का औसत और व्यक्तिगत रूप से स्थिर था तो यौगिक संख्याओं का औसत का और अभाज्य संख्याओं के औसत का अनुपात कितना था, यह हमें ज्ञात करना है शुरुआत के अंदर। अब हमें विकल्प दे रखे हैं, यह है पहला विकल्प, यह है दूसरा विकल्प, यह है तीसरा विकल्प और यह है चौथा विकल्प। ठीक है दोस्तों, अब देखो यहाँ पे हम लिख लेते हैं सबसे पहले अभाज्य संख्या, दो प्रकार की संख्या है हमारे पास में, अभाज्य संख्या। ठीक है दोस्तों, एक तो है अभाज्य संख्या और दूसरी हमारे पास में कौन सी है, यौगिक संख्या है। एक तो अभाज्य संख्या है और दूसरी कौन सी है, यौगिक। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे अभाज्य संख्या हो गई है हमारी और यहाँ पे आ गई हमारी यौगिक। ठीक है, यौगिक संख्याएँ वो होती है जिनके अंदर भाग लगता है। ठीक है दोस्तों, और अभाज्य संख्याएँ वो होती है जिनके अंदर एक के अलावा और खुद के अलावा किसी और संख्या का भाग नहीं लगता है। ठीक है दोस्तों, अब देखो हम मान लेते हैं, अब देखो यौगिक संख्याओं का जो अभाज्य संख्याओं का अनुपात जो औसत मान लेते हैं वो कितना है, ए है, और यौगिक संख्याओं का औसत कितना है, ब है। अभाज्य का, अभाज्य का ए और यौगिक संख्याओं का बी है। अब प्रश्न के अंदर हमें क्या दे रखा है, यौगिक संख्याएँ अभाज्य संख्याओं से दुगुनी है। ठीक है दोस्तों, तो दुगुनी है तो यहाँ पे ये x के अंदर होगी संख्या, ये x संख्या है तो ये कितनी है, दो एक्स संख्याएँ हैं। ठीक है दोस्तों, अब इनका अनुपात कितना होगा, तो यहाँ पे हमें दे रखा है तो x गुणा ए, x गुणा ए प्लस दो एक्स गुणा बी, ठीक है, और बटे कुल संख्या ये कितनी हो जाएगी, तीन एक्स हो जाएगी, बटे हुए तीन एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तो ये इनका अनुपात औसत कितना है, नौ दे रखा है पूरे समूह का, तो इसको इनको जब हम गुणा करेंगे तो यहाँ पे ये हो जाएगा ए एक्स प्लस दो बी एक्स बराबर सत्ताईस एक्स। ठीक है दोस्तों, अब एक्स से एक्स कट जाएगा तो हमारे पास में क्या आ गया, ए प्लस दो बी, ए प्लस दो बी बराबर सत्ताईस। इसको हम दे देंगे समीकरण नंबर एक। अब हमें क्या दे रखा प्रश्न के अंदर कि यौगिक संख्याओं और अभाज्य संख्याओं को आपस में बदल लेते हैं तो जो औसत होता है समूह का वो क्या बदल जाता है, दो से बढ़ जाता है। तो अब औसत अभाज्य संख्याएँ कितनी हो जाएगी, दो एक्स हो जाएगी, तो दो एक्स गुणा ए, दो एक्स गुणा ए प्लस एक्स गुणा बी।
ठीक है, ये यौगिक संख्याओं का औसत बी बटे हुए कुल संख्याएं तो तीन एक्स ही रहेगी, और अब जो औसत हो जाता है वो नौ की जगह कितना हो जाता है, ग्यारह हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार जब हम इसको हल करेंगे तो हमारे पास में एक्स से एक्स कट जाएगा और यहाँ पे ये आ जाएगा कि दो ए, दो ए प्लस बी, दो ए प्लस बी बराबर कितना हो गया हमारे पास में तैंतीस हो गया। इसको हम दे देंगे समीकरण नंबर दो। ठीक है दोस्तों, अब हम इसको कैसे हल करेंगे, तो देखो क्या करें, या तो इसको दो से गुणा कर दें, इस संख्या को अगर हम दो से गुणा करते हैं, पहली वाली समीकरण को अगर हम दो से गुणा कर लेते हैं तो हमारे पास में कितना आ जाएगा, तो दो से इसको गुणा किया पहली समीकरण को, तो दो ए प्लस चार बी, ठीक है, बराबर कितना हो जाएगा, सत्ताईस को दो से गुणा करेंगे तो चौवन, ठीक है, और यहाँ पे ये दूसरी समीकरण हमारे पास में क्या आ जाएगी, दो A plus B plus B बराबर कितना आ जाएगा हमारे पास में तैंतीस। इसमें से इस समीकरण में से इसको जब हम घटाएंगे तो हमारे पास में दो ए से दो ए कट जाएगा तो तीन बी, चार बी में से बी घटाएंगे तो तीन बी बराबर चौवन में से तैंतीस जाएगा तो यहाँ पे कितना बच जाएगा इक्कीस, तो बी का मान हमारे पास में कितना आ जाएगा सात आ जाएगा। बी का मान सात आ गया। अब बी का मान इस समीकरण में रख दो या इसमें रख दो, इसमें रख देते हैं तो दो को सात से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा चौदह, तो ए का मान कितना आ जाएगा हमारे पास में सत्ताईस में से चौदह जाएगा तो ए का मान हमारे पास में कितना आ जाएगा तेरह आ जाएगा। अब हमें प्रश्न क्या पूछ रहा है कि शुरुआत के अंदर अभाज्य संख्याओं व्यक्तिगत रूप से तो यौगिक संख्याओं के औसत का अभाज्य संख्याओं के औसत से, तो यौगिक संख्याओं का औसत है वो कितना आया हमारे पास में, बी का मान आया है सात और ए का मान हमारे पास में कितना आया है, तो प्रारंभ में जो अनुपात आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, तो हमें सबसे पहले किसका लेना है, तो यौगिक संख्याओं का अनुपात औसत संख्याओं के अनुपात, औसत संख्याओं के औसत से कितना अनुपात था, तो यौगिक वाला ऊपर आएगा, तो यौगिक का हमारे पास में कितना है सात है और जो अभाज्य संख्या है उनका कितना है तो तेरह, तो सात बटे हुए तेरह विकल्प एक हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।